हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त इस चैनल का होस्ट अविनाश। आज मैं चर्चा करने वाला हूं कि आप एयरफोर्स का एग्ज़ाम कैसे निकाल सकते हैं। फाइनली बता दूं कि मैं एयरफोर्स का एग्ज़ाम निकाला हूं। मेरा phase 2 बिहटा में हुआ, कैसे हुआ, क्या क्या प्रोसेस हुआ, कैसे मेरा जीडी निकला और मेरा मेडिकल हुआ था वहाँ गोरखपुर में, जहाँ की हमको कुछ पॉइंट मिल गया था जिसके कारण री मेडिकल हो गया था, तो कानपुर में जाके फिट हुए। फिर बहुत सारा इंतज़ार के बाद PSL list में मेरा नाम आया। अब अब हम जो है enrollment का इंतज़ार कर रहे हैं। enrollment में नाम आने के बाद हम एक वीडियो और बना देंगे। आज फाइनली चर्चा करता हूँ कि एयरफोर्स का एग्ज़ाम कैसे निकालें। हम बात करेंगे पूरा डिटेल में, क्योंकि ऐसा हम यूट्यूब पर देखे हैं, हम भी कभी सर्च करते थे कि कैसे एयरफोर्स का एग्ज़ाम निकालें, बस खाली बता दिया जाता था कि ये पढ़ लें वो पढ़ लें, थोड़ा सा डिटेल में कोई नहीं बताता था कि कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है, कौन कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश को कैसे कवर करें। खासकर इंग्लिश बहुत ज़्यादा परेशान करता है एयरफोर्स का एग्ज़ाम निकालने के लिए, इंग्लिश ही मेन माना जाता है। तो कैसे इस पर चर्चा करें, हम थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे, तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो आप उसको देखिएगा, ठीक है। तो हम चर्चा करते हैं कि हम एयरफोर्स का एग्ज़ाम कैसे निकालें। तो शुरू में स्टार्टिंग वही होता है कि क्लास टेन तक में सब वो सीरियस नहीं रहता, क्लास टेन में, क्लास टेन के पहले तक कोई सीरियस नहीं रहता, क्लास टेन में जाके थोड़ा सीरियस होकर पढ़ता है। तो ये एक बात बताना चाहता है कि अगर क्लास टेन या ट्वेल्व में अगर कम भी परसेंटेज हो तो आप डरने की बात नहीं है, क्योंकि हमसे कम तो नहीं हो सकता। आ, मैं इंटर में भी सेकेंड हूँ और मैट्रिक तो हम सीबीएसई बोर्ड से किए थे, क्योंकि एट नाइन टेन हम सीबीएसई बोर्ड में पढ़े हैं। तो उसमें से टेन सीजीपीए में से मेरा एट पॉइंट एट सीजीपीए है, जो कि अपने अनुसार काफ़ी कम है, ठीक है। तो मैट्रिक और इंटर दोनों में मेरा नंबर कम आया था। तो उसके लिए हम सोचे थे कि उसके बाद जब इंटर कर लिए थे हम, तो सोचे कि भाई एयरफोर्स में कैसे बढ़ाएगा, तो सब बोल रहा था कि सेवेंटी परसेंट से एबव चाहिए तब एयरफोर्स में बढ़ा सकता है। तो हम उम्मीद ही छोड़ दिए थे कि छोड़ो भाई अब एयरफोर्स में नहीं हो पाएगा। तब फिर लास्ट में क्या किए कि जब एक साल के बाद, तब तक मेरे पास कोई छोटा सा मोबाइल भी नहीं था जिससे कि हम यूट्यूबर का नाम भी मतलब ठीक ढंग से नहीं सुने थे, उतना तक मेरा बैकग्राउंड उतना ठीक नहीं था। तो उसके बाद क्या हुआ कि इंटर में जब हम इंटर पास कर गए तो फिर सोचे कि अब एक साल जो होता है दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार सोलह में हम इंटर मैट्रिक पास किए थे और दो हज़ार अठारह में हम इंटर पास किए थे। तो दो हज़ार अठारह से उन्नीस तक जो है हम मतलब हर इंटर पास करने के बाद जैसे सब कंपटीशन का क्लास ज्वाइन करता है, हम भी ज्वाइन कर लिए थे। मैथ रीजनिंग का क्लास तो नहीं ज्वाइन किए थे, मैथ पढ़ते थे, इंग्लिश पढ़ते थे और फिर जीके जीएस पढ़ते थे और कंप्यूटर पढ़ते थे, कंप्यूटर क्लास करते थे। तो इतना करने के बाद इंग्लिश में हम केवल ग्रामर पढ़े थे साल भर, दो हज़ार अठारह से दो हज़ार उन्नीस। पहली बात तो दो हज़ार अठारह ऐसे ही पार हो जाता है, तीन चार महीना पाँच महीना रिजल्ट आते आते। और उसके बाद क्या होता है कि फिर रिजल्ट निकलने के बाद फिर दो तीन महीना रेस्ट होता है, फिर कंपटीशन में सब ज्वाइन करता है। तो दो हज़ार उन्नीस तक यानी छः महीना हुआ होगा, तो दो हज़ार उन्नीस मतलब आधा तक जाते जाते साल भर तक जाते जाते एक बार जो है थोड़ा सिलेबस ख़त्म होने के कगार पर था। मैथ भी अपना ख़त्म होने के कगार पर था और इंग्लिश भी अपना पढ़ रहे थे रेगुलर। इंग्लिश में केवल ग्रामर पढ़ाया गया था और बाकी सब बोले थे कि तीन भाग में इंग्लिश बटा हुआ है, कंप्रीहेंशन, ग्रामर और वोकैब सेशन। वोकैब में आपको one word substitution, idiom phrase, synonym, antonyms ये सब पढ़ना पड़ता है, जो कि आपको खुद करना पड़ेगा। हम केवल ग्रामर पढ़ा सकते हैं और कंप्रीहेंशन पर थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं कि कैसे निकालना है। कंप्रीहेंशन पर थोड़ा सा हम बता सकते हैं कि कैसे कैसे आपको सॉल्व करना है। उतना ही किया गया, बस ग्रामर पढ़े और फिर अपना गांव चले आए। तो बस क्या होता था उस टाइम की चैप्टर जो है मैथ का, हम मैथ हम किस चीज़ से पढ़े थे वो बता देते हैं। एक अंक गणित किताब आता है और फिर एक महेश मिश्रा आता है। दोनों किताब से हम मैथ पढ़े हैं, क्योंकि जहाँ हम मैथ पढ़ते थे वहाँ अंक गणित से भी बताते थे और महेश मिश्रा दोनों से बताते थे। और जो जो क्वेश्चन नहीं बनता था पहले वो अपना टाइप बाय टाइप बता देते थे, फिर बना के लाने बोलते थे और जो नहीं बनता था वो बता देते थे। यानी मैथ मेरा जो है अंक गणित और महेश मिश्रा से पढ़ने पर मेरा ठीक हो गया, ठीक है। साल भर के अंदर उस टाइम ठीक नहीं हुआ, जो साल भर हम पढ़े हैं तो उसमें ठीक नहीं हुआ, उसमें तो बस चैप्टर ख़त्म हुआ, नया चैप्टर आया, अब उस पर फोकस रहता था, तो रिवीजन तो होता नहीं था। तो उसी प्रकार से मैथ ख़त्म हुआ, इंग्लिश में ग्रामर ख़त्म हुआ और जीके जीएस भी चल रहा था, तो उसमें ट्रिक से चल रहा था कैसे बाबर मरा, तो कभी देवरा चोर बा सर जिससे मतलब हुमायूं का युद्ध, कभी पान खो चल घर, ये सब होता है, बाबर का लड़ाई, मतलब बहुत सारा चल रहा था। विविध जो है उस टाइम रट लिए थे, विविध रटा गया था। और हर एक सब्जेक्ट जो है जीके जीएस में उसका मेन मेन चीज़ जो थीम होता है, आप लूसेंट किताब में देखते होंगे, लूसेंट किताब जो आता है जीके का, उसमें देखते होंगे कि जीके जो भी सीरियल वाइज जो इम्पोर्टेंट लगता था अपने अनुसार से वो लगभग याद हो गया था, ठीक है, बाय ट्रिक ही यानी याद हो गया था हमको उस टाइम। ऐसे भी उस टाइम पढ़ने का जुनून बड़ा अलग होता है। तो जब 2019 का जब हाफ ईयर हो गया तो 2019 में एक बार निकला था एयरफोर्स का एग्ज़ाम, मैंने एयरफोर्स का नोटिफिकेशन निकला था, तो हम देखे थे तो लग रहा था भाई बस 50% सब कुछ लिखा हुआ है, ये तो भरा जाएगा मेरा। तो उस टाइम हम भरे थे सबसे पहला बार, क्योंकि नोटिफिकेशन जब देखे तो पता लगा कि भरा जाएगा, तो भर दिए किसी तरह से। भरने के बाद पहला बार जब एग्ज़ाम दिए थे एयरफोर्स का तो मात्र मेरा 21 नंबर आया था। 21 में 5 नंबर इंग्लिश में आया था और बाकी जो 16 नंबर बचा होगा वो आया था रागा में। जबकि रागा हम साल भर पढ़ने के कगार पर थे, लगभग सब कंटिन्यू चल रहा था, रिवीजन नहीं हुआ था कोई भी सब्जेक्ट मैंने कोई भी टॉपिक का, बस कंटिन्यू चल रहा था किसी तरह से। तो उस टाइम दिए तो लगा कि बाप रे बाप, एयरफोर्स बहुत ही हार्ड है, हमसे नहीं हो पाएगा एयरफोर्स। तो फिर सोचे कि भाई अब दूसरा बार देखेंगे, छः महीना बाद फिर एग्ज़ाम होता है। तो छः महीना बाद, तब तक अब छः महीना जो हुआ, चैप्टर जब ख़त्म हो गया था तो हम अपना गांव चले आए थे। गांव जाने के बाद आप गांव में जो शांति मिलती है वो कहीं नहीं मिलती है, हम ये बात कहना चाहते हैं। गांव में सुकून है भाई, गांव में बहुत आराम से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई कहता है फैसिलिटी नहीं है गांव में पढ़ने का, तो भाई हम गांव में फैसिलिटी तो वास्तविक में नहीं होता है, लेकिन हम यहाँ रिवीजन करने के लिए आए थे। यहाँ आने के बाद हम मैथ का एकदम जो इतना पढ़े थे रिवीजन किए अंकगणित महेश मिश्रा से, ऊपर से फिर जीके जीएस जितना पढ़ाया गया था उतना रिवीजन किए, और फिर इंग्लिश में जितना ग्रामर पढ़ाया गया था हम उतना रिवीजन किए। तब छः महीना जो बीच में 2019 के लास्ट में फिर एक एग्ज़ाम पड़ता है एयरफोर्स का, तो उसमें जब सब कुछ रिवीजन कर लेने के बाद थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया और थोड़ा सा तीन चार पाँच किताब भी एयरफोर्स का खरीद लिए थे, जैसे करतार का आता है, अचीवमेंट का आता है, और फिर आया था, फिर आता है अरिहंत का। तीनों किताब खरीदे थे। तीनों किताब से बस थोड़ा इंग्लिश पर फोकस नहीं किए थे क्योंकि रागा पोर्शन पूरा स्ट्रॉन्ग करना था। तो रागा पोर्शन स्ट्रॉन्ग धीरे धीरे हो गया। यहाँ आने के बाद भी हम क्लास ज्वाइन कर लिए थे गांव में, जिसमें कि मैथ, रीजनिंग और जीके जीएस पढ़ाया जाता था। तो बस क्लास जाके जो कंटिन्यू क्लास करते थे तो मैथ रीजनिंग का रिवीजन होना शुरू हो गया। रीजनिंग में हम एयरफोर्स के लिए बता दें कि उसमें बाकी सब तो ठीक है, इसमें एक फिगर वाला क्वेश्चन आता है चार पाँच, तो उस पर फोकस आप अलग से कर लीजिएगा क्योंकि उस फिगर के लिए हमको अलग से पढ़ना पड़ा था। तो वो जब वो अलग से पढ़ना पड़ा था तो फिगर वाला के लिए आप सेट प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो किताब आता है करतार उतार का, सब किताब में बहुत सारा क्वेश्चन रहता है, पाँच पाँच हर एक सेट में रहता है, तो आप उससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो रागा पोर्शन फाइनली मेरा स्ट्रॉन्ग हो गया। गांव में आने के बाद रिवीजन भी स्टार्ट हो गया, कोचिंग क्लास में भी स्टार्ट हो गया। बाकी हम अब फोकस करना चाहते हैं इंग्लिश पर, क्योंकि भाई इंग्लिश में कितना भी पढ़ लिए, जबकि इंटर में भी मेरा सबसे ज़्यादा मार्क्स इंग्लिश में है। फिर हम सीबीएसई बोर्ड से भी पढ़े थे, फिर भी भाई क्या यार इंग्लिश के बारे में हम फाइनली लास्ट में मैंने अभी बताना चाहते हैं इंग्लिश पर कि भाई क्या कैसे इंग्लिश हुआ मेरा। लास्ट में 2019 के जब लास्ट एग्ज़ाम दिए थे, 2019 के सितंबर में पढ़ा था एग्ज़ाम, तो उस टाइम मेरा जो है 33 कट ऑफ गया था और 29.53 आया था। तो हमको एक तरह से दुख इस बात का, दुख बहुत ज़्यादा दुखी इस बात के थे क्योंकि एग्ज़ाम मेरा अच्छा गया था, लग रहा था कि इस बार निकल जाएगा रिजल्ट, लेकिन उस टाइम भी रिजल्ट नहीं निकला तो दुख हुआ था। फिर लगा था भाई इक्कीस आया था पिछला बार, अब उनतीस तक तो पहुँचे हैं, तो इसलिए हताश होने की ज़रूरत नहीं है। एक दो बार फेल हम भी किए हैं, तो उनतीस में उनतीस आया था तो अभी हम भाई हताश कैसे हो जाते भाई। अगला बार सोचे कि इस बार उनतीस तक पहुँचे हैं तो अगला और अब इस बार ज़रूर निकालेंगे। फिर दुख खुश इस बात के थे कि भाई ये उनतीस आया है, अगर तैंतीस भी आता, कट ऑफ के अनुसार भी आता, तब भी कुछ नहीं हो पाता, क्योंकि भाई enrollment तक जाते जाते कट ऑफ से दो तीन नंबर ज़्यादा चाहिए। तो तब खुश भी थे कि ऐसे भी नहीं हो पाता। तो अगला बार का तैयारी बस ओनली इंग्लिश पर हम किए थे कि अब इंग्लिश कैसे करें, क्योंकि रागा पोर्शन तो मेरा कंटिन्यू चल रहा था। तो अब जो है 2020 का जो फॉर्म निकला था और 2019 का जो एग्ज़ाम पड़ गया था और उसका रिजल्ट निकलने के बाद जब रिजल्ट नहीं हुआ था, तब हम प्लानिंग बनाए थे उसके अंदर। उसके बाद एक जुनून आता है अंदर, ठीक है, जब बहुत बार एग्ज़ाम किसी का नहीं निकलता है तो अंदर में एक जुनून आता है और एक डर होता है। अब मेरा लास्ट चांस बता बचा था कि अगर इस बार नहीं हुआ तो फिर मेरा एयरफोर्स में जाने का पूरा दिल से इच्छा था।
तो अगर इस बार नहीं होता तो फिर हम फाइनली एयरफोर्स में कभी जा ही नहीं पाते। तो हमको लगा अब क्या करना है, तो बस रागा के लिए हम एम टी एस और सी एच एस एल का प्रैक्टिस सेट मारते थे, उसमें इंग्लिश भी रहता था, थोड़ा सा इंग्लिश का लेवल थोड़ा सा अप रहता है, लेकिन डोंट वरी, आप आराम से प्रैक्टिस कीजिए, इंग्लिश से आप जुड़े रहिए। बीस पच्चीस नंबर उसमें इंग्लिश का भी रहता है, जी के जी एस भी रहता है, मैंने बिल्कुल सिलेबस आपका जो है एयरफोर्स का है। तो एम टी एस और सी एच एस एल का सेट मारने से आपका रागा पोर्शन पर एकदम बिल्कुल कवर रहेगा। और बाकी इंग्लिश के लिए बता देता हूँ कि इंग्लिश जितना इसमें हो सके सेट प्रैक्टिस करते रहे। सेट प्रैक्टिस फाइनली हम ज़्यादा फोकस करना करने के लिए कहेंगे, क्योंकि इंग्लिश जो है जितना सेट प्रैक्टिस करतार उतार का किताब है उसमें तो ख़त्म कर दीजिए, इंग्लिश में पाँच छः नंबर से ज़्यादा आता ही नहीं है। इससे बहुत बड़ा दुख होता है क्योंकि दस नंबर कंपलसरी है पास होना, तो बीस में से दस लाना बहुत कंपलसरी है। तो उसके लिए बता देता हूँ कि हम फिर ज्वाइन कर लिए थे राम सर का क्लास, मतलब यूट्यूब पर राम सर का प्रैक्टिस सेट करवाते थे फाइनली। तो उनका नाम हम इसलिए लेना चाहते हैं क्योंकि अभी जिन उनका योगदान इसमें बहुत ज़्यादा रहा। ग्रामर तो पढ़ लिए थे तो ग्रामर का क्वेश्चन बन जाता था, और बाकी जो आता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट वॉइस, ये दोनों चैप्टर जो है आप बाय ऑप्शन से कवर कर सकते हैं, वो भी सेट प्रैक्टिस से कोई कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा। आप सेट प्रैक्टिस इंग्लिश का कंटिन्यू कीजिए, छोड़िए मत, एक दिन में जितना प्रैक्टिस सेट आप कर सकते हैं। हम तो राम सर का लगता है 200-300 प्रैक्टिस सेट जो है हम उनका किए थे, तो थोड़ा सा अंदर से कॉन्फिडेंस आया था। तो दूसरा बार जो हम एग्जाम दिए थे एयरफोर्स का, तो उसमें से नौ नंबर मेरा आया था, जो उनतीस आया था तो नौ नंबर उसमें इंग्लिश में था, बाकी जितना आया होगा वो रागा में था। तो धीरे धीरे बढ़ा था, ऐसा नहीं कि नहीं, इंग्लिश पर भी फोकस किए थे, ये सेट प्रैक्टिस किए थे सब किताब से, करतार अचीवमेंट ये सबसे। लास्ट में जब 2020 वाला जो एग्ज़ाम हम दिए तो करतार वाला किताब से हम नहीं पढ़े थे क्योंकि लग रहा था कि उससे मैच नहीं करता है। तो हम अपना सेट प्रैक्टिस राम सर से किए थे। और फाइनली ईडियम और फ्रेज के लिए बता दें और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के लिए हम अभी फ़िलहाल उस टाइम नीरज शर्मा क्लासेस चलता था, अभी भी चलता है, बहुत ही अच्छे पढ़ाते हैं। तो एक ही वीडियो में जो बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो रहता है ना, लॉन्ग वीडियो, हम उस पर चर्चा करना चाहते हैं। ईडियम फ्रेज उससे पढ़ लीजिए, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन भी उसी से पढ़ लीजिए, जो कि एक ही वीडियो में हज़ार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या जैसे भी बताते हो, उस वीडियो को हम देख के गए थे। तो ईडियम फ्रेज और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के लिए भी बता दिए। बाय ऑप्शन से आप इनडायरेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट स्पीच वाला कर सकते हैं, वॉइस कर सकते हैं। और सिनोनिम एंटोनिम्स के लिए भाई आप राम सर का जो वही सेट प्रैक्टिस कीजिए, जितना आता है उसमें सिनोनिम एंटोनिम। अगर गुस्सा बढ़े आपको, हम तो सिनोनिम एंटोनिम की बात नहीं करना चाहते क्योंकि हम ज़्यादा फोकस उस पर किए नहीं थे। कंप्रीहेंशन और सिनोनिम एंटोनिम्स पर हम फोकस ज़्यादा नहीं किए थे क्योंकि कंप्रीहेंशन भी थोड़ा टफ रहता है इसमें, और एक दो तीन तीन नंबर में से भूल चूक से एक ठो बन जाता है सही। अब बाकी सब पोर्शन जो है स्ट्रॉन्ग हो गया था सेट प्रैक्टिस करके। तो राम सर का आप सेट प्रैक्टिस कीजिए जिससे कि आपका इंग्लिश स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। जितना सेट प्रैक्टिस आप कर सकते हैं तो आपका इंग्लिश स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। और नीरज शर्मा क्लासेस से आप वोकैब सेशन स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ग्रामर तो वो भी पढ़ाते हैं, उनका भी ग्रामर पढ़ाने का अच्छा तरीका है जिनसे आपको मन लगे ग्रामर पढ़िए एक बार, लेकिन सिलेबस इंग्लिश का ख़त्म जरूर कीजिए ग्रामर का, तो ग्रामर स्ट्रांग हो जाएगा, तो आपका सब नंबर इंप्रूव होना शुरू हो जाएगा। कंप्रीहेंशन के लिए आप सेट प्रैक्टिस ही कर सकते हैं, तो सेट प्रैक्टिस ही ज़्यादा काम किया हमको लगातार छः महीना सेट प्रैक्टिस करने के बाद, क्योंकि 2020 में जो एग्ज़ाम हुआ था वो कैंसिल हो गया था और तो मेरे लिए तो प्रॉफिट साबित हो गया, क्योंकि डर लग रहा था कि इस बार क्या होगा, लेकिन जब छः महीना टाइम मिल गया और तो बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी हो गया। और सेट प्रैक्टिस कंटिन्यू रखें इंग्लिश के लिए लगातार, मतलब बस खाली कोचिंग क्लास में जाकर रागा पोर्शन पढ़ते थे, बाकी केवल इंग्लिश, हमेशा घर आके जितना भी वीडियो देखते थे तो केवल इंग्लिश का सेट प्रैक्टिस करते थे, जिससे कि नंबर डायरेक्ट इंप्रूव हुआ। और कितना नंबर मेरा आया है इंग्लिश में और कितना रागा में आया है इस बार, इस बार मिला जुला कर ठीक आया है, तो आप देख सकते हैं वीडियो के लास्ट तक में आपको पता लग जाएगा कि मेरा कितना मार्क्स आया है। फाइनली जितना डॉक्यूमेंट अभी तक हम PSL तक पहुंचे हैं तो सबका डॉक्यूमेंट आपको वीडियो के लास्ट में देखने को मिल जाएगा। और फाइनली हम बताना चाहते हैं कि आप भी Airforce का एग्ज़ाम निकाल सकते हैं। जब मेरे जैसा कम मार्क्स वाला विद्यार्थी भी निकाल सकता है, दो बार फेल हो सकता है, तो आपको हताश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भाई फाइनली लास्ट में एक लास्ट वाला जुनून बड़ा तगड़ा होता है। तो जो पहला बार एग्ज़ाम दे रहे होंगे वो पहला बार ट्राई करता है, जैसा कि हम भी ट्राई किए थे कितना मार्क्स आता है, तो ट्राई नहीं करना है, आप मेहनत तरीका हम आपको बता दिए कि अंक गणित से दस चैप्टर इंपॉर्टेंट है, वो दस चैप्टर का भी हम फोटो मतलब जो है आपको स्क्रीनशॉट लास्ट में लगा देंगे। वो मैथ का दस चैप्टर पढ़ लीजिएगा जिससे मैथ स्ट्रांग हो जाएगा। इंग्लिश के लिए भी बता दिया आपको सेट प्रैक्टिस करना है, ग्रामर भी पढ़ ही लेना है कहीं ना कहीं से एक बार, तो इंग्लिश भी आपका हो जाएगा कवर। और फिगर वाला क्वेश्चन जो रीजनिंग में पूछता है वो भी आप ज़रूर कर लीजिए। जीके जीएस के लिए बता देते हैं, जो लूसेंट का किताब आता है उसमें से आपको जितना इंपॉर्टेंट विविध जो है मिसलेनियस क्वेश्चन जो है आपको रट लेना है। बाकी आपको जो इंपॉर्टेंट मिसलेनियस टाइप का जो क्वेश्चन लगे हिस्ट्री ज्योग्राफी सब में, सबको आपको याद कर लेना है। तो फाइनली आपको अब एग्ज़ाम निकालना ही निकालना है मेरे दोस्त, क्योंकि भाई बहुत ही एग्ज़ाम निकालने में मेहनत तो लगता ही भाई, लेकिन बहुत खुशी होती है जब फाइनली कोई आदमी यहाँ तक पहुँच जाता है। तो हम भी चाहते हैं कि मेरा वीडियो देखकर यदि आप मोटिवेट हो सकते हो तो अच्छी बात है। जय हिंद।